Welcome back to the channel everyone. I hope you guys you doing absolutely fine. Xiaomi की सब ब्रांड का एक ऐसा स्मार्टफोन Poco X to जिसकी आजकल काफ़ी ज़्यादा हाइप क्रिएट हुई है, जो फोर्थ फरवरी को इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च हो जाएगा और रिपोर्ट्स की माने तो ये फ़ोन ऑलमोस्ट Redmi K thirty से सिमिलर होगा। लेकिन लॉन्च होने से पहले मैंने सोचा आप लोगों को इस फ़ोन के छह ऐसे रीजंस बता दूं जिससे आपको पता चले इस फ़ोन की क्यों इतनी हाइप क्रिएट हुई है, और साथ ही साथ एक कमी भी बताऊंगा इस फ़ोन की जो पर्सनली इस चीज़ को मैंने नोटिस किया। चलिए अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस फ़ोन के छह ऐसे रीजंस बताता हूं जिसकी वजह से आपको इस फ़ोन का वेट करना चाहिए अगर वाकई में आपको एक स्मार्टफोन की ज़रूरत है और आपका बजट सोलह हज़ार के आसपास है। स्मार्टफोन इंडस्ट्री में कंपटीशन कितना तेज़ है ये तो आप अच्छे से जानते होंगे। हर पंद्रह से बीस दिन में एक नया स्मार्टफोन लॉन्च हो जाता है और आपके पुराने स्मार्टफोन की वैल्यू को डाउन कर दिया जाता है, भले ही आपने एक नया स्मार्टफोन दो महीने पहले ही क्यों ना खरीदा हो। इसलिए मैं अक्सर मेरे व्यूअर्स को गुजारिश करता हूं, आप पैसे बहुत ही मेहनत से कमा के लाते हो और आजकल के दौर में पैसा कमाना कितना मुश्किल हो चुका है ये तो आप मुझसे बेहतर जानते होंगे। कहने का मतलब यही है, जब तक आपका पुराना स्मार्टफोन ठीक तरीके से चलता है तो आपको नया स्मार्टफोन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत पेश होने पर नया स्मार्टफोन लेना चाहिए, फालतू के पैसे बर्बाद नहीं करने चाहिए, क्योंकि बार बार नया स्मार्टफोन लेने से किसी की ज़िंदगी बदल तो नहीं जाती है। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो इस वीडियो को लाइक करके नीचे कॉमेंट सेक्शन में आपकी कीमती राय ज़रूर से बताइए। सबसे पहला जो रीज़न है वो है इस फोन की बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन। ये फ़ोन का जो लुक है वो काफ़ी कमाल का है। आप यहाँ पर देख सकते हो पीछे की तरफ ग्लास देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से इस फोन की इन हैंड फीलिंग और जो प्रीमियमनेस है वो एकदम टॉप क्लास की है। मुझे नहीं लगता आपको इस फोन की प्रीमियमनेस से कोई भी शिकायत होगी। एक चीज यहाँ पर मैं बोलना चाहूंगा, इस फोन के सेंटर में जो फ्रेम है वो है पॉलीकार्बोनेट की। काश यहाँ पर Xiaomi ने मेटल की फ्रेम दे दी होती तो ये फोन और भी ज्यादा प्रीमियम होता, साथ ही साथ फ्लैगशिप लेवल की इन हैंड फीलिंग नजर आती। लेकिन प्राइस और कॉन्फ़िगरेशन को देखते हुए हम ये चीज को एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। बॉटम साइड पर three point five mm audio jack, C type port और स्पीकर ग्रिल की प्लेसमेंट की गई है और साथ में फ्रंट और रियर में गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन मिलती है। अगर मैं आपसे बात करूं इस फोन के वेट की तो ये है दो सौ आठ ग्राम। मुझे नहीं लगता आपको इस फोन की बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन से कोई भी शिकायत होगी।
सेकंड रीजंस की बात करूं तो ये है इस फोन की डिस्प्ले। सबसे पहले मैं यहां पर आपको इस फोन की डिस्प्ले के बेजल के बारे में बता देता हूं। तो जो साइड बेजल हैं, ऊपर के बेजल हैं, वो एकदम पतले हैं। इनफैक्ट जो नीचे का चिन्ह है वो भी काफ़ी थिन है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो जो है वो है दोस्तों इक्यानवे पॉइंट नौ परसेंट के आसपास, which is impressive screen to body ratio. इस फोन की जो स्क्रीन साइज है वो है six point six inch with full H D plus resolution and I P S panel, also support H D R ten. H D R ten display होने से क्या फ़ायदा होता है? तो एच डी आर का मतलब होता है हाई डायनामिक रेंज। अब इसका काम ये होता है जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो होता है उसको अच्छी तरीके से शो करता है। इसके अलावा जो ब्लैक और व्हाइट का कॉम्बिनेशन होता है उसको एनहांस तरीके से शो करता है। तो ये होता है एच डी आर टेन का काम। अब ये जो फीचर है वो बेसिकली फ्लैगशिप लेवल के डिवाइस में देखने को मिलता है, लेकिन Xiaomi ने यहाँ पर इस प्राइस रेंज में एच डी आर टेन का सपोर्ट ऑफर कर दिया है। इतना ही नहीं, ये phone one twenty hertz refresh rate के साथ आता है, जिसकी वजह से जो टच एक्सपीरियंस है और जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो और भी ज़्यादा एनहांस होने वाला है। आज की डेट में one twenty hertz refresh rate के साथ Asus R O G Phone to में है, जिसकी प्राइस थर्टी एट थाउजेंड के आसपास है। लेकिन Xiaomi ने ये फीचर काफ़ी कम प्राइस पॉइंट पर ऑफर किया है, जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। थर्ड रीज़न की बात करूं तो ये है फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर। आज की डेट में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का ट्रेंड जारी है, जो आप अच्छे से जानते होंगे। लेकिन इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की कमी ये होती है, ये उतना फास्ट नहीं होता है जितना फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर फास्ट होता है। यहाँ पर Xiaomi ने इस फोन में side mounted physical fingerprint scanner offer किया है, जो हमें Honor और Samsung के कुछ स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। तो ये एक यूनिक किस्म की चीज़ Xiaomi ने यहाँ पर ऑफर की है। फोर्थ रीजंस की बात करूं तो ये है इस फोन की चार्जिंग स्पीड। ये फ़ोन में साढ़े चार हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी ऑफर की गई है और साथ ही साथ इस फ़ोन में जो प्रोसेसर लगा हुआ है वो एट नैनोमीटर आर्किटेक्चर पर बेस्ड है, जो एक पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। इतना ही नहीं, ये फ़ोन सत्ताईस वोट की फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, जिसकी वजह से ये फ़ोन अड़सठ मिनट में ऑलमोस्ट फुल चार्ज हो जाता है। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। पांचवें रीजंस की बात करूं तो ये है इस फोन का प्रोसेसर। इस फोन में आपको Qualcomm Snapdragon seven thirty G processor देखने को मिलेगा, जो कि एक गेमिंग सेंट्रिक प्रोसेसर है। इस चिपसेट की जो खास बात है, ये चिपसेट एट नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बना है, यानी कि जो चिपसेट का साइज है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा है, जिसकी वजह से इस प्रोसेसर की क्लॉक स्पीड भी ज़्यादा है और क्लॉक स्पीड ज़्यादा होने की वजह से आपको पावर एफिशिएंसी भी ज़्यादा देखने को मिलेगी।
तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, अगर आप हैवी ग्राफिक वाली गेम खेलना पसंद करते हो जैसे कि Call of Duty, Asphalt nine, Modern Combat five, PUBG जैसी हैवी गेम खेलना पसंद करते हो तो ये फ़ोन इस प्राइस पॉइंट पर एक बेस्ट ऑप्शन है। और अगर आप स्टोरेज टाइप के पास देखते हो तो इसमें U F S two point one का स्टोरेज का टाइप है। छठे रीज़न की बात करूं तो ये हैं इस फ़ोन के कैमरास। यहाँ पर हमें रियर साइड पे क्वाड कैमरास का सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें प्राइमरी सेंसर चौंसठ मेगापिक्सल का है और वो भी Sony I M X six eighty six sensor के साथ, जो एक लेटेस्ट सेंसर है जो पहली बार इस फ़ोन के साथ देखने को मिलता है। इसके अलावा टू मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस और टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और एट मेगापिक्सल का super wide angle lens. Selfie camera की बात करूँ तो ट्वेंटी मेगापिक्सल का यहाँ पर सेल्फी कैमरा है और साथ में टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है। तो सेल्फी कैमरा भी यहाँ पर काफ़ी कमाल का मिलता है। तो अगर आप बेटर गेमिंग परफॉर्मेंस के साथ एक अच्छा कैमरा वाला स्मार्टफोन फाइंड आउट करते हैं तो मेरे ख्याल से ये फ़ोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। तो ये हैं वो छह रीज़न जिसकी वजह से आपको इस फ़ोन का वेट करना चाहिए। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं एक ऐसे रीज़न की जो पर्सनली मुझे इस फ़ोन की एक कमी लगी, जो कि है इस फ़ोन की डिस्प्ले को लेकर। इस फ़ोन की जो डिस्प्ले है वो I P S panel के साथ आती हैं। अगर पोको ने इस फ़ोन में सुपर एमोलेड डिस्प्ले ऑफर कर दी होती तो मेरे ख्याल से ये फ़ोन टू थाउजेंड ट्वेंटी का सबसे अच्छा फ़ोन होता अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस पॉइंट पर। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइए। फाइनली अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन की प्राइस क्या हो सकती है। तो जहां तक मुझे लगता है कंपटीशन को देखते हुए पोको इस फ़ोन को काफ़ी एग्रेसिव प्राइस पॉइंट पर लॉन्च कर सकता है। ये फ़ोन की स्टार्टिंग प्राइस सत्रह या तो अठारह हज़ार से स्टार्ट होगी, ये मान के चलिए। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है या सुझाव है तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताइए। उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।